नमस्कार, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि मनोकामना पूर्ति के लिए Shiv Chalisa का पाठ कैसे करें, नियम और अलग-अलग मनोकामना के लिए शिव चालीसा की कौन सी पंक्तियों का जाप करें। हमारे हिंदू धर्म में भगवान को याद और उपासना करने के लिए हमारे ऋषियों ने जो सरल भाषा में पाठ बनाए हैं, उन्हें ही चालीसा का नाम दिया गया है। चालीसा को भक्त आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और उच्चारण कर सकते हैं। चालीसा को चालीसा का नाम देने के पीछे एक दूसरा कारण चालीसा में कुल चालीस पंक्तियां होना है। शिव चालीसा भगवान शिव की उपासना के लिए बनाई गई है, जिसे भक्त पूरे मन से पढ़कर भगवान शिव को प्रसन्न कर सकते हैं। भगवान शिव को भोलेनाथ कहा जाता है। वे अपने भक्तों के थोड़े से भक्ति भाव से प्रसन्न होकर उन्हें आशीर्वाद देते हैं। शिव चालीसा का पाठ करने से जीवन में डर भय से छुटकारा मिलता है, सारे दुख और परेशानियां दूर होती हैं। पारिवारिक जीवन में कोई भी समस्या हो, आर्थिक समस्या, संतान प्राप्ति के लिए गर्भवती स्त्रियां अपने बच्चे की रक्षा और सेफ डिलीवरी के लिए ये पाठ कर सकती हैं। वैवाहिक जीवन में परेशानियां खत्म होती हैं, विवाह में आने वाली रुकावटें खत्म होती हैं, अच्छा जीवन साथी मिलता है, बीमारियों से छुटकारा मिलता है। स्वास्थ्य समस्याओं से पीड़ित बच्चों को शिव चालीसा पढ़नी या सुननी चाहिए। माता-पिता अपने बच्चों की ओर से शिव चालीसा का पाठ कर सकते हैं। इसके पाठ से शरीर के साथ-साथ मानसिक तौर से मजबूत बनते हैं। यह समय से पहले और दर्दनाक मौत को रोकता है। सारी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है और भगवान शंकर की कृपा प्राप्त होती है। अब मैं बताती हूँ कि मनोकामना पूर्ति के लिए शिव चालीसा का पाठ कैसे करें। शिव चालीसा का पाठ स्त्री पुरुष कोई भी कर सकता है, बच्चे भी कर सकते हैं। सोमवार के दिन से इसकी शुरुआत करें। वैसे तो कभी भी आप इसका पाठ कर सकते हैं, रोज भी कर सकते हो, पर किसी विशेष मनोकामना के लिए आप इसका ग्यारह, इक्कीस या इकतालीस दिन लगातार पाठ कर सकते हो और रोज आप इसके कम से कम तीन पाठ से लेकर एक सौ आठ तक कर सकते हैं। इतने नहीं कर सकते तो इसके आप रोज ग्यारह पाठ जरूर करें। अब पाठ के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान करें। स्नान के पानी में थोड़ा गंगा जल डालकर स्नान कर सकते हैं। साफ कपड़े पहने, नीले, काले या गहरे रंग के कपड़े ना पहने। हल्के रंग के कपड़े सफ़ेद, क्रीम, पीले या गुलाबी पहन सकते हैं। सबसे पहले सूर्य भगवान को अर्घ दें, फिर शिव परिवार की प्रतिमा के सामने उत्तर या पूर्व या ईशान कोण की तरफ मुख करके एक सफ़ेद आसन पर बैठ जाएं।
सफ़ेद आसन ना हो तो किसी भी आसन पर बैठे, पर गहरे रंग के आसन का इस्तेमाल ना करें। अगर आपके पास शिवलिंग हो तो शिवलिंग का अभिषेक भी ज़रूर करें। एक घी का दीपक जला लें, हाथ में चावल, फूल या जल लेके अपना नाम और गोत्र बोलते हुए संकल्प लें कि आप किस मनोकामना के लिए शिव चालीसा का पाठ कर रहे हैं, कितने करेंगे और कितने दिनों में करेंगे, और अपने पाठ की सफलता के लिए प्रार्थना करें। सबसे पहले गणेश जी की पूजा करें, ओम गण गणपतये नमः बोलते हुए माता गौरी की करें, शिव परिवार की प्रतिमा में सबको तिलक लगाएं, फल फूल धूप दीप नैवेद्य अर्पित करें। अगर शिवलिंग है तो उसका पंचामृत से अभिषेक करें। ऐसा ना कर सकें तो केवल जल से या गंगा जल मिले जल से भी अभिषेक कर सकते हैं। भगवान का मंत्र बोलते हुए अभिषेक करें। सफ़ेद चंदन से तिलक करें। सफ़ेद फूल, बेलपत्र, वस्त्र के रूप में कलावा, धूप दीप अर्पित करें। जितना आप कर सकते हैं करें। एक लोटे में जल भी वहां पर भरकर रखें। भोग आप उन्हें खीर का लगा सकते हैं, कोई मिठाई ले सकते हैं, नहीं तो मेवे या मिश्री का भोग भी लगा सकते हैं। भोग लगाते समय बोलें, हे प्रभु, सब आप ही का दिया हुआ है, आप ही का दिया आपको अर्पित कर रही हूँ या कर रहा हूँ, कृपया इसे स्वीकार करें। अखंडित चावल या काले तिल भी भगवान को ज़रूर अर्पित करें, फिर बाद में इनको किसी गरीब को दान कर दें। शिव चालीसा की पुस्तक पर भी तिलक ज़रूर लगाएं। मन में भगवान का ध्यान करते हुए पंचाक्षरी मंत्र ग्यारह बार बोलें, फिर शिव चालीसा का पाठ करना शुरू करें। पाठ के बाद क्षमा याचना ज़रूर करें और अपना पाठ भगवान को अर्पित करें। हाथ में जल लेके बोलें कि मैंने जो ये शिव चालीसा के पाठ किए हैं, ये मैं आपको अर्पित करता हूँ या करती हूँ। आप अपना आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखें और मेरी मनोकामना पूरी करें। महाशिवरात्रि या शिवरात्रि के दिन अगर शिवजी की पूरे विधि विधान से पूजा करके एक सौ आठ पाठ पूरी श्रद्धा भाव से किए जाएं तो माना जाता है कि मनोकामना ज़रूर पूरी होती है और ये सिद्ध हो जाता है। अगर आप शिव चालीसा के पाठ को सिद्ध करना चाहते हैं तो हाथ में जल लेके इस तरह से संकल्प लें, हे परमपिता परमेश्वर, मैं अपना नाम बोलें, अपना गोत्र बोलें, शिव चालीसा के पाठ को सिद्ध करने का कार्य कर रहा हूँ या कर रही हूँ, इसमें मुझे सफलता प्रदान करें। मेरे द्वारा किए गए कार्य में किसी भी प्रकार की कोई गलती हो जाए तो मुझे क्षमा करें।
ऐसा कहते हुए जल छोड़ दें। आप पूरे 108 बार शिव चालीसा का पाठ करें। शिव चालीसा के 108 पाठ पूर्ण होने पर हाथ में जल लेकर फिर इस प्रकार से बोलें, हे परमपिता परमेश्वर, मैंने शिव चालीसा के पाठ में सिद्धि प्राप्त करने हेतु यह कार्य किया है, इसमें मुझे सफलता प्रदान करें। मेरे द्वारा किए गए समस्त शिव चालीसा के पाठ को मैं आपको अर्पित करता हूँ या करती हूँ, इसमें मुझे पूर्णता प्रदान करें। ऐसा कहते हुए हाथ के जल को नीचे छोड़ दें। इसके बाद आप रोज एक पाठ शिव चालीसा का जरूर करें। अशुद्ध है तो मानसिक रूप से करें। पाठ को कंठस्थ करने का प्रयास करें, मतलब बिना पुस्तक देखे आप ये पाठ कर सकें। इसका पाठ कभी भी किसी का गलत करने के लिए ना करें। पाठ सिद्ध करने के बाद दूसरों की भलाई के लिए इसका प्रयोग करें। कुछ नियमों का ध्यान रखें। पाठ करते समय अपना ध्यान भगवान शिव में लगाएं। शिव चालीसा का पाठ मध्यम स्वर से लयबद्धता के साथ बोलकर करना चाहिए ताकि परिवार के सब लोग इसे सुनकर लाभ ले सकें। शिव चालीसा का पाठ करते समय किसी प्रकार की जल्दबाजी ना करें, पूरी श्रद्धा भाव से पाठ करें। भगवान शिव की पूजा में मन की शुद्धि और निष्ठा भाव का होना बहुत ज़रूरी है। भगवान शिव का अर्धनारीश्वर रूप है। घर और बाहर हर स्त्री का सम्मान करें। मांस मदिरा का सेवन ना करें, सात्विक भोजन लेना है। शिव चालीसा का पाठ आप घर पर या शिवालय में भी भगवान के सामने बैठकर कर सकते हैं। शिव जी के साथ माता पार्वती की पूजा जरूर करें, क्योंकि शिव और शक्ति एक ही हैं। शिव पुराण के अनुसार शिव और शक्ति का संयोग ही परमात्मा है। पाठ के बाद उठने से पहले आसन के नीचे एक बूंद जल गिराकर अपने माथे से जरूर लगाएं, इससे पाठ का पूरा फल मिलता है। दीपक इस तरह से जलाएं कि वो पाठ के अंत तक जलता रहे। पाठ के बाद लोटे में रखे जल को थोड़ा प्रसाद के रूप में सबको दे दें, बाकी जल घर के चारों ओर छिड़क दें और प्रसाद घर में सबको बांट दें और खुद भी लें। जितने पाठ करने का संकल्प लिया है उतने करने के बाद शिव मंदिर जाएं, भगवान को प्रसाद चढ़ाएं, संभव हो तो सफेद वस्त्र अर्पित करें, प्रसाद को गरीबों में बांट दें, थोड़ा अपने परिवार के लिए रखें, फिर उसके बाद रोज एक पाठ करें। पाठ के अंत में अपनी गलतियों और पूजा पाठ में हुई भूल चूक के लिए क्षमा याचना जरूर करें। सोमवार के दिन व्रत रखकर चालीसा का पाठ करना बहुत ही अच्छा रहता है। झूठ, छल, कपट, कलह कलेश से दूर रहें। अपने भी तिलक जरूर लगाएं, फिर ही पाठ करना शुरू करें।
पाठ के बाद भगवान की आरती करें, परिक्रमा करें। अब मैं आपको बताती हूँ कि अलग अलग मनोकामना के लिए शिव चालीसा की कौन सी पंक्तियों का जाप करें। मन चाहा वर पाने के लिए शिव चालीसा की इस पंक्ति का जाप करें। कठिन भक्ति देखी प्रभु शंकर, भय प्रसन्न दिए इच्छित वर। डर या भय को दूर करने के लिए इस पंक्ति का जाप करें। जय गणेश गिरिजा सुवन, मंगल मूल सुजान, कहत अयोध्या दास तुम, देव अभय वरदान। अगर आप बहुत परेशान और दुखी हैं तो शिव चालीसा की इस पंक्ति का जाप करें। देवन जबही जाए पुकारा, तबही दुख प्रभु आप निवारा। किसी अभिष्ट कार्य को पूरा करने के लिए इस पंक्ति का जाप करें। पूजन रामचंद्र जब कीना, जीत के लंक विभीषण दीना। धन धान्य की वृद्धि के लिए इस पंक्ति का पाठ करें। धन निर्धन को देत सदाही, जो कोई जांचे सो फल पाही। इन पंक्तियों का जाप मंत्रों की तरह 108 बार करें। इनका जाप आप 11, 21 या 41 दिन करें या जब तक आपकी मनोकामना नहीं पूरी हो जाती। भगवान के सामने एक दीपक जला लें। शिवलिंग हो तो उसका पंचामृत से अभिषेक करें या जल से अभिषेक करें और कुछ भोग भगवान को अर्पित करें। जो भी आपकी मनोकामना है पूरी हो जाने पर गरीब लोगों को सफ़ेद मिठाई ज़रूर बांटें। भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा आप सब पर हमेशा बनी रहे। धन्यवाद।